मुल्क पटड़ी से उतरा फिर चड़ना नसी भी नहीं हुआ उसको मुल्क पटड़ी सहाब का कोई भी विजट शी जिंपिंग के लिए खत्रे का बाइस हो सकता है और वो इसको अपने लिए एक परिशानी समझ रचाइस के जो प्रेजिडेंट है रशीजा के उन से मोधी जी के वो एक विजट भी रहता है रह गया कि पाकिस्टान को दो हिस्टं मे तो पाकिस्टं को कब आद दो हिस्टं में तकसीम हो चुका और मुखावरत तन ही हकीकतन हो चुका इंडिया के खिलाफ नहीं है क्योंकि रशिया इंडिया के खिलाफ नहीं हो सकता ये बात आप समझ लें कि इंडिया और रशिया की जो decades पुरानी दोस्ती है मैं सिरफ ये relations नहीं कहरी याद रखिये ये बहुत गहरी दोस्ती है लेकिन जब रशिया के उपर problem आई तो फिर मोदी जी खड़े हो गया रशिया के उपर संकट खिया तो मोदी जी खड़े हो गया उन्होंने कहा कि हम आपका इसमें साथ देंगे और फिर जो women situation हो सकता था दुनों देशों के बीच वो किया रिया हम पच्छीस करोड़ लोग दस पंद्रा जार लोगों के बिल देने के लिए पैदा हुआ है ये है हमारी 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 जो वो जैसे कहते हैं अगर वो टैक्सिस देखें जिस संदास से वो खर्चते हैं मतलब मैं तो अगर हूँ कुछी बोलने वाली के पैसिटी में मैं तो नहीं इतना ज्यादा ज्यादा domestic politics पर बोलता दोस्तों इस वक्त बात ये चल रही है कि बारत के वजीर आजम देलेंद्रा मोदी रशा जा रहे हैं और वो अपने पहले bilateral trip पे रशा क्यों जा रहे हैं ये एक bilateral trip है इससे पहले जब प्राइम निस्टर मोदी जी सेवन की मीटिंग में गए थे समिट में गए थे तो वो एक multilateral forum था तो अभी वो क्या कर रहे हैं कि वो bilateral trip पे जा रहे हैं इस चीज को बहुत सारे लोग जो हैं वेस्ट के अंदर हिरांकी से देख रहे हैं तो इंडिया जो है ना वन मारा भी तो इंटरस्ट देख रहे हैं ना आप मिलते हैं कि नहीं मिलते हैं इंडिया ऐसे बात करते हैं यह हर मुलक बागी यह पाकिसान नहीं कर सकते ठीक है विसे पाकिसान भी अलका पूल करता है लेकि पाकिसान चाइना करता है पाकिसान चाइना पे कोई चीज कि एट लीस्ट पाकिस्तान जो है ना उसकी दोस्ती इस लेवल पे है ठीक जी अब रशिया का जो जो पहले एक जिसे कहते हैं बहुत ज्यादा वैपन दिया करता था ठीक जी अब कम हो गया पहले आप देखें कि रशिया जो है अगर दोजार उन्नीस से तेरह की मैं एक करीबं 2019 से लेके 2023 का अगर देखें तो सिरफ 36 वी सब्सक्राइब तो इंडिया इस गॉन तो फ्रांस इंडिया इस गॉन तो इस्राइल इंडिया इस गॉन पर देस्ट इस एंड इस सम्सॉट ऑफ इंडिजिनस डिवेलप्नेंट जिसे वह अत्मैनर बारत कहते हैं तो यह वेस्टरन जो कंट्री साइब इसे मनें का उन से वो जा उनके पाफ जा रहे हैं और और जिस सीज़ लिए प्राइमनर सो मोदी जा रहे हैं यह वह इंडिया रशीया से खरीद खरीद के घर में उसको रिफाइन करकर के और अमरीका और यॉरप को बेज रहा है इस सीज़ के वो पढ़ते हैं कि यह मासा तो क्या रहा है ठीक है जी अब वेस्टर्ण वर्ड करते हो जी आप तो उसकी रिशिया की वार एकॉनमी को सपोर्ट कर रहे हैं आप उसकी वार एकॉनमी को सपोर्ट कर रहे हैं आपको पता है जब से जो क्रेंड वार रही है दोजा 54 billion dollar then 2022 में 33 अरव डॉलर दोजार इकीस में पांच अरव डॉलर दोजार वीस में दो अरव डॉलर करां ठीक है ठीक है यह आप इमाजन करें कि अगर इंडिया 2000 यह मेरा ड़ाटा नहीं है इंडिया की इंडिया 2000 में अगर 54 अरव डॉलर से जादा का तेल रहा है तो आप क्या समझते हैं वह बेवकूप समझते हैं आप उनको उनको बड़ा पता हम यह तेल क्यों कुरीद रहे हैं और यार एक शारिया चार बिलियन लोगों का मोलक है वहां पे तेल की सप्लाइए कम हो जाए तो क्या तमरेशा लगज़े तो इंडेन इंफलेशन में घाई दुरिया किस मुलक में अमरीका में भी मैंगाईगर ओने हैं कैनेड़ा पे भी मैंगाईगर ओने हैं योरॉप जांग पर कैम्टा सब्सक्राइप्ता इंकंब 25 डालर है तो जहां पच्छी ब्सक्तान लोगों की पर्शेजिंग आप पाकस्तान को देख लिए हमारे भी में काईकर होने हैं अभी हुकूमत ने ठ्राग अटेक्स लगा हैं जो जो दूद पैकेजड मिल्क दोसो नवे तीन सो रवेगा मिलता था पाकस्तान में अब वो संदे में आ रहा कि तीन सो सकतर असी का हो गए थैंक्स टू अलीट ऑफ पाकस्तान जो इंजॉय करती है खाती है पीती है मौझे मारती है यशियां करती है और हम जो हैं उनके बिल देते हैं हम पच्छीस करोड़ लोग दस-पंद्राजार लोगों के बिल देने के लिए पैदा हुआ हैं यह है हमारी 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 जो वो जिसे कहत सब्सक्राइब करते हैं मतलब मैं तो अगर हूँ कुछी बोलने मेली कि पैस्टी में मैं दो नहीं इतना जादा जादा डिमेस्टिक पॉलिटेक्स पर बोलता है तो क्वेस्टिन इस के मैं तो इस चीज़ पर कंपेंट चलाऊं कि भाया आप लोगो जो यह जो गाडियों म तो लोगों को वहां पर बीजूते बढ़ रहे हैं और सड़कों पर यह जूते बढ़ रहे हैं खटो बचो हो रही है एंगर पची सो डॉलर पर कैफटा इंकम पे अगर वो बाइर से तेल इंपोर्ट ना करें तो तेल की कीमतें बढ़ यह कह रहे हैं कि हम तीस पर हमारी यहां वे तीस रुबे तक इंडियों तेल बढ़ जाना था ठीक है जी सो इंडिया जो है वो बेसिकली रसिया को ऑन बोर्ड लेने जा रहा है कि पाइन एजड़े साथ तलकाद ने ना रसिया देनाल अमरीका देनाल यह जो हम वेस्ट के साथ गुड़ी और दूसरा नरेंडर अमोदी साहब उनको यह भी बताएंगे कि यह जो चाइनीज हैं यह मारी बात नहीं सुन औरे चाइनीज हमें लिफ्ट नहीं करा रहे मामलात हमारे बार्डर पर खराब हैं जुंस के मरे साथ डायलॉग नहीं कर रहे लहाज़ा हमें अपंड़ी